हेलो दोस्तों स्वागत है आपका माई फारमा टिप से यूटूब चैनल पर आजम सुड़ों में ट्राफीक येमेफ टैबलेट के बारे में पूरी जान कर लेने वाले ट्राफीक येमेफ टैबलेट का मुक्कतों उपोयब ब्लीडिंग की समस्या रोकने के लिए किया जता है आईए इस टैबलेट के बारे में और अधिक विस्तार से जानते हैं कि टैबलेट कैसे काम करती है का इस्तमाल होती है इस टैबलेट के क्या बेनिफिट है क्या साइड इफेक्ट है इस टैबलेट से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस विटूब मिल जाएंगे तो वीडियो को लास्टिक जरूर देखिए Sun Pharma Laboratories Company की यह 10 टैबलेट की स्थिप आपको Medical Store पर 360 रुपा में मिल जाएंगी गोस्तों बताएगे कीमत समय के साथ कम या जादा हो सकती है इस टैबलेट को खरीदने के लिए आपको डॉक्टर के prescription की जरूरत होती है यह डॉक्टर के पर्ची पर मिलने वाली टैबलेट है बात करते इस टैबलेट में मौझूद कंटेंड के बारे में Trappyc यह Mac टैबलेट में Trinexamic Acid IP PASOMG Mephanemic Acid IP DICEOMG यह कंटेंड समयश्ट है इसमें मौझूद Trinexamic Acidic Anti-Pibromyletic ड्रग है यह रक्तस्त्राव को नियंत्रित करने के लिए ब्लड क्लोस्ट को तूटने से रोखने का काम करता है इसमें मुझूद मेफेनेमिक एसीड या एक नॉन स्टेोरड एंटी इंफ्लेमेटरी डग के क्लास में आता है यह बोड़ी में उन केमिकल मेसेंजर को रिलीज होने से रोखता है जो दर्द और सूजन का कारण बनते है बात करते हैं इस टैबेट की यूज़ेस के बारे में डॉक्टर इसे किनकी समस्या में इस्तमाल करते है इसका मुक्षत उपयोग ब्लीडिंग जिसे हम रखतस्तराव खुन बैना करते है इसे रोखने के लिए इस टैबेट का यूज़ करते है इसे एबनॉर्मल यूटलाइन बीडिंग होने की समस्या में भी यूज़ करते है इस समस्या में गरबासे से अनियमित खुन बैता है जो सामने रुप से अधिक अनियमित या भारी होता है इस समस्या को रोकने के लिए भी इस टैबेट का इस्तमाल करता है इसे नाक से खुन बैने की समस्या को बंद करने के लिए भी डौक्टर यूज़ करते है इस टाब्लेट का उपयोग फिरेट्स के वक्त जादा ब्लीडिंग होने की समस्या दूर करने के लिए भी यूज करते है इसे ही हिमोफिलिया होने की समस्या में भी डॉक्टर यूज करते है हिमोफिलिया एक बहुती कम होने वाली जेनेटिक बीमारी है इस बीमारे में चोट लगने पर खुन का थका नहीं जम पाता है जिससे खुन बैता ही रहता है हिमोफिलिया के कारण खुन में क्लोटिंग फैक्टर्स की कमी हो जाती है इस समस्या कुदूर करने के लिए भी इस टैबलेट का इस्तमाल किया जाता है इसे दात निकालने के बाद होने वाले ज्यादा ब्लीडिंग की समस्या रोकने के लिए भी यूज़ करते है इसे प्रोस्टेट या ब्लेंडर सर्जरी कें कुछ खासा होस्ताओं में थोड़ी दर के लिए होने वाली ब्लीडिंग की समस्या रोकने के लिए इस टैबलेट का यूज किया ज़ता है इस टैबलेट का अन्य उज जाने के लिए आप अपने डौक्टर या फार्मसिद से समपर्क कर सकते आपकी डॉक्टर उनके आनुपह से स्ट्राइट का inve femas li kicked यि यूज कर सकतें इस ट्राइट के डोसेज के बारे में आप अपनी समसस्या बता कर स्ट्राइट का से अपनी डोस आपके डोक्टर या फार्मस या पूछ पूह ले तो इस टैबलेट का डोस आपकी समस्या पर निर्दारित रहता है, यह आपकी समस्या जादा हो तो इस टैबलेट का डोस भी जादा होंगा, यह आपकी समस्या कम हो तो इस टैबलेट का डोस भी कम होंगा, इसलिए आप अपनी समस्या आपने डॉक्टर को बता अगर इस तो आपको बता के कुसी साइड्सी हो सकते यह आको बता के कुछ इक्स साइड इफेक्ट वैसे उगय सो आप तुनत अपने साइडिफिक्ट होता है या फिर आपको इस टैबलेट में मौझूद कंटेंस हैरेज है तो आप इस टैबलेट का यूज़ना करें अगर आप पहले से कोई आन्य मेडिसेन टैबलेट ले रहे हो तो उसकी सुषना अपने डॉक्टर को आवश्य दे इस वज़े से इस टैबले इस टैबलेट के इस्तमाल के पहले या इस्तमाल के बाद अलकोल का परयोग ना करें इससे आपकी सिति भीगर सकती है दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से हेल्पूल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और माइफार्मा टिप्स यूटूब चैनल को आपको आपको आप मेडिसेन दोस मिलते रहेंगे थैंक यूफर वाचिंग दिस वीडियो